हेलो दोस्तों, कैसे हो सब? दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे question number 15 of chapter NPO from T S Grewal book edition 2021। लेकिन दोस्तों question no.15 को डिस्कस करने से पहले आप सभी मेरे साथ एक बार ये फंड बेस्ड अकाउंटिंग का पॉइंट नंबर 2 क्रिएशन ऑफ एसेट्स वाला पॉइंट समझेंगे। दोस्तों पॉइंट नंबर 1 ये फॉर मीटिंग एक्सपेंस वाला हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं question no.7 की वीडियो में। इस वीडियो में हम समझेंगे फॉर क्रिएशन ऑफ एसेट्स वाला पॉइंट। पॉइंट नंबर सेकंड देखिए दोस्तों, फंड बेस्ड अकाउंटिंग में आप सभी जानते हैं NPO फंड्स सेट असाइड करते हैं फॉर सम स्पेसिफिक पर्पस और उन्हें डोनेशन रिसीव होती है कुछ स्पेसिफिक पर्पसेस के लिए। अब वो स्पेसिफिक पर्पस क्या हो सकता है? किसी असेट को क्रिएट करना, बिल्ड करना। तो इस केस में क्या होता है, फॉर एग्जाम्पल की बिल्डिंग बनाने के लिए कोई फंड क्रिएट किया हुआ है NPO ने और वो बिल्डिंग फंड 20 लाख रुपीज रखा हुआ है उनके पास और डोनेशन रिसीव हुई है 5 lakh rupees for the building fund and expenditure जो अभी तक हुआ है कंस्ट्रक्शन ऑफ बिल्डिंग पे वो 9 लाख रुपीज हुआ है और अभी ये बिल्डिंग पूरी नहीं बनी है, ये वर्क इन प्रोग्रेस है और कैपिटल फंड है 10 लाख रुपीस। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर आपको दो फंड दिख रहे हैं, कैपिटल फंड और बिल्डिंग फंड। ये जो कैपिटल फंड होते हैं ये हमारे अनरिस्ट्रिक्टेड फंड होते हैं। इस फंड के पैसे को NPO अपनी मर्जी से यूज कर सकता है बिना किसी रिस्ट्रिक्शन के। और ये जो बिल्डिंग फंड होते हैं दोस्तों, ये हमारा एक तरीके से रिस्ट्रिक्टेड फंड होता है क्योंकि इस फंड के पैसे का यूज हम सिर्फ बिल्डिंग को कंस्ट्रक्ट करने में कर सकते हैं। और जब NPO इस बिल्डिंग फंड को पूरा यूज कर लेता है बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट करने में, तो ये रिस्ट्रिक्टेड फंड ट्रांसफर हो जाता है अनरिस्ट्रिक्टेड फंड में जाकर, डेट इज कैपिटल फंड में। तो उसके बाद सारी रिस्ट्रिक्शंस इस फंड के ऊपर से हट जाती है जब इसे स्पेसिफिक पर्पस के लिए यूज कर लिया जाता है। तो इसी चीज को हमें सीखना है दोस्तों इस कॉन्सेप्ट में। तो ये सारी की सारी डिटेल जो है हम बैलेंस शीट में लायबिलिटीज साइड में शो करते हैं। आपको कैसे दिखाना है, सबसे पहले आपको बिल्डिंग फंड का ओपनिंग बैलेंस दिखाना होता है कि टोटल 20 लाख रुपीस का बिल्डिंग फंड थे NPO के पास और डोनेशन 5 लाख रुपीस रिसीव हुई थी ड्यूरिंग द ईयर। तो टोटल फंड 25 लाख रुपीस के NPO के पास रखे हुए थे for the purpose of construction of building. और इस 25 लाख रुपए में से भी कंस्ट्रक्शन पे अमाउंट स्पेंट जो हुई है वो हुई है 9 लाख रुपीस। इसका मतलब 9 लाख रुपीस जो है इस रिस्ट्रिक्टेड फंड में से ट्रांसफर हो जाएंगे कैपिटल फंड में, डेट इज अनरिस्ट्रिक्टेड फंड में, क्योंकि 9 लाख रुपीस का यूज NPO कर चुका है और अब इसके ऊपर से रिस्ट्रिक्शंस हट चुकी है। इसलिए दोस्तों नीचे लायबिलिटी साइड में जब आप कैपिटल फंड 10 लाख रुपीस दिखाएंगे तो उसमें प्लस करेंगे transfer from building fund 9 lakh rupees, यहाँ पर ये ऐड हो जाएंगे बिल्डिंग फंड में से माइनस होके, तो कैपिटल फंड हमारा हो जाएगा total 19 lakh rupees and building fund remaining बचेगा 25 में से 9 लाख माइनस होने के बाद 16 लाख रुपीज। और यहाँ पर दोस्तों जैसा कि 9 लाख रुपीज स्पेंड हो चुके हैं बिल्डिंग पे, तो यहाँ पर बिल्डिंग का एसेट क्रिएट हो गया होगा 9 लाख रुपीस का, लेकिन ये बिल्डिंग अभी इन प्रोग्रेस है, तो यहाँ पर बिल्डिंग इन प्रोग्रेस दिखानी पड़ेगी हमें एसेट साइड में 9 लाख रुपीस की। तो दोस्तों इस तरीके से आपको फंड बेस्ड अकाउंटिंग में अगर आपको किसी एसेट्स को बिल्ड करने के लिए, क्रिएट करने के लिए फंड मिलता है तो आपको इस तरीके से कैलकुलेशन शो करनी होती है। तो दोस्तों अब हम question no. 15 कर सकते हैं। तो सभी बच्चे मेरे साथ question no. 15 रीड करेंगे from T S Grewal book 2021 edition. Show how are the following items dealt with while preparing the final accounts of for the year ending 31st March 2021 of a not for profit organization. तो दोस्तों इसमें तीन केस आपके सामने दिए हुए हैं। केस नंबर 1 हम पढ़ेंगे, expenditure on construction of pavilion is 6 lakh rupees, the construction work is in progress and has not yet completed. Capital fund as at 31st March 2020 is rupees 20 lakh. तो दोस्तों ये ओपनिंग बैलेंस हमें दिया हुआ है कैपिटल फंड का ऑन 31st मार्च 2020। तो इसमें हमें क्या करना है, देखिए दोस्तों यहाँ पवेलियन पे 6 लाख रुपीस एक्सपेंडिचर कर चुके हैं, लेकिन केस 1 में यहाँ पर पवेलियन के लिए कोई भी स्पेसिफिक पवेलियन फंड मेंटेन नहीं किया जा रहा है NPO के द्वारा। तो इस पवेलियन को हम सीधा बैलेंस शीट में दिखाएंगे कैसे। तो दोस्तों केस नंबर 1 का सॉल्यूशन आप देखेंगे, बैलेंस शीट में आपको एक्सट्रैक्ट बनाना होगा एज एट 31 मार्च 2021 और लायबिलिटीज साइड में आप दिखाएंगे कैपिटल फंड रुपीज 20 लाख और एसेट साइड में हमें पवेलियन दिखाना होगा इन प्रोग्रेस रुपीज 6 लाख। तो this is the solution of case 1। इसके बाद केस नंबर 2 पढ़ेंगे, expenditure on construction of pavilion 6 lakh rupees, construction work is in progress and has not yet completed, pavilion fund as at 31 March 2020 is 10 lakh rupees and capital fund as at 31 March 2020 is 20 lakh rupees. अब दोस्तों इस केस में पवेलियन फंड मेंटेन हो रहा है 10 लाख रुपीस का, तो इस 10 लाख रुपीस में से 6 लाख रुपीस एक्सपेंडिचर कर चुका है NPO पवेलियन मेंटेन करने पे। तो आइए इसका सॉल्यूशन देखेंगे। दोस्तों केस नंबर 2 में आप बैलेंस शीट की लायबिलिटी साइड में सबसे पहले कैपिटल फंड दिखाएंगे 20 लाख रुपीस का, और इस केस में हमारे पास पवेलियन फंड है तो लायबिलिटीज साइड में आप पवेलियन फंड दिखाएंगे ओपनिंग का 10 लाख रुपीस, और इस 10 लाख रुपीस में से 6 लाख रुपीस आप अमाउंट स्पेंड कर चुके हैं ऑन कंस्ट्रक्शन। तो ये जितने भी अमाउंट आप एक्सपेंड कर देते हैं पवेलियन बनाने में वो सारा का सारा अमाउंट ट्रांसफर हो जाता है टू कैपिटल फंड। तो ये 6 लाख रुपीस पवेलियन फंड से माइनस होकर कैपिटल फंड में ट्रांसफर हो जाएगा। तो 6 लाख रुपीस यहाँ से माइनस होंगे और कैपिटल फंड में transfer from pavilion fund plus करके दिखाना पड़ेगा। तो इस तरीके से हमारा कैपिटल फंड टोटल 26 लाख रुपीस आएगा और पवेलियन फंड जो 10 लाख रुपीस के थे अब वो सिर्फ हमारे पास 4 लाख रुपीस के रह गए हैं। और पवेलियन पे टोटल जो हमारा एक्सपेंस हुआ है 6 लाख रुपीस, वो एसेट साइड में as in work in progress दिखता रहेगा। दोस्तों केस नंबर 3 देखते हैं। Expenditure on construction of pavilion is 6 lakh rupees, construction work progress में है, अभी कंप्लीट नहीं हुआ है। पवेलियन फंड जो है ओपनिंग में 10 लाख रुपीस है एंड कैपिटल फंड ओपनिंग का 20 लाख रुपीस है। एंड इस बार इसमें एक्स्ट्रा पॉइंट क्या है कि डोनेशन रिसीव हुई है पवेलियन बनाने के लिए ऑन 1 जनवरी 2021 5 लाख रुपीस। तो दोस्तों ये इसका सॉल्यूशन देखते हैं। केस नंबर 3 में आप बैलेंस शीट में लायबिलिटीज साइड में कैपिटल फंड आप एज इट इज 20 लाख रुपीस दिखाएंगे, पवेलियन फंड 10 लाख रुपीस। इस बार डोनेशन रिसीव हुई है फॉर द पवेलियन, तो वो इस फंड के अंदर ऐड हो जाएगी। अब टोटल फंड हमारे पास 15 लाख रुपीस हो जाएंगे और इस 15 लाख में से जितनी अमाउंट आपने खर्च कर दी है ऑन कंस्ट्रक्शन वो माइनस होगी और 9 लाख रुपीस आपका रिमेनिंग बैलेंस पवेलियन फंड का दिखेगा लायबिलिटी साइड में। और ये जो अमाउंट 6 लाख की आपने कंस्ट्रक्शन पे खर्च की है that will be transfer to the capital fund, that is unrestricted fund. तो यहां से माइनस होकर ये कैपिटल फंड में transfer from pavilion fund add हो जाएगा 6 लाख, तो 26 लाख रुपीस के कैपिटल फंड दिखेंगे और पवेलियन आपका 6 लाख रुपीस एसेट साइड में क्रिएट हो गया होगा इन प्रोग्रेस। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, आप सभी सॉल्यूशन को नोट डाउन करेंगे। बाकी हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए सब अपना ध्यान रखें। Bye everyone.